नमस्कार, मैं हूँ Rani Hriday और आपका स्वागत करते हैं हमारे पहले podcast में। और हमारे पहले podcast में हमारा साथ देने के लिए हैं आज हमारे साथ जानी मानी कलाकारा जो कि किसी भी परिचय का मोहताज नहीं है, Roopam Hriday जी।
नमस्कार।
तो चलिए रूपम जी, आपके साथ हम ये सफ़र शुरू करते हैं और बताइए कि सबसे पहले आप अपने बारे में बताइए।
मेरे बारे में अगर एक शॉर्ट इंट्रो बोला जाए, शुरुआत करते हैं एक शॉर्ट इंट्रो से, जिसमें सबसे पहले मेरा नाम रूपम, ये नाम 2019 तक सिर्फ रूपम ही था। 2019 में Roopam Hriday हो गया, जो कि आप लोग जानते हैं। सोशल मीडिया पर जितने भी लोग जानते हैं, अभी भी आप लोग जो देखेंगे तो सोशल मीडिया के थ्रू ही देखेंगे, वो एक पार्ट है सिर्फ मेरी लाइफ का। Roopam Hriday सोशल मीडिया के लिए है नाम, और अब मेरे जहन में भी है, तो Roopam Hriday पूरा नाम हुआ मेरा। और इस नाम की भी एक कहानी है, उसकी बाद में चर्चा करेंगे। और एजुकेशन सेकंड प्रायोरिटी मैं मानती हूँ इसको। एजुकेशन है मेरा, मैं एम ए बी एड हूँ। साथ ही में मैं रही हूँ शुरुआत से ही दिल्ली में। हम लोग बिहार से बिलोंग करते हैं और बिहार मधुबनी के हम लोग हैं। अक्सर लोग मेरे नाम में कंफ्यूज होकर के ये नहीं समझ पाते हैं कि मैं कहाँ से हूँ और कौन सी कास्ट है मेरी, क्या आ, किस रिलीजन से हम हम लोग बिलोंग करते हैं। तो पूरा नाम मेरा अगर जाने तो रूपम मिश्रा। हाँ, तो हम लोग मैथिल ब्राह्मण हैं, मधुबनी से बिलोंग करते हैं। और शुरुआत ही मैं, मेरा जन्म तो बिहार में हुआ, उसके बाद से, जन्म के बाद से ही आ, दिल्ली आ गए। दिल्ली में शुरुआत से ही मैं रही हूँ। तो कुल मिलाकर के ये भी मुझे होम टाउन की तरह लगता है, लेकिन बेसिकली मैं बिहार से हूँ।
बहुत अच्छा आंसर दिया आपने। अच्छा, तो मीन्स हम ये कह सकते हैं कि आपकी जो शिक्षा दीक्षा है वो दिल्ली से हुई है।
हाँ, पूरी दिल्ली से ही हुई है।
आ, आपने अपने बारे में बहुत ही अच्छी जानकारी दी। I hope आपके जो व्यूवर्स हैं, जो भी आपके फॉलोवर्स हैं, उनके लिए आ, ये जो जानकारी है वो सफिशिएंट होगी।
हाँ, आज हाँ, अक्सर मुझे ये महसूस होता है क्योंकि लाइव में हम लोग गाते हैं या जो भी चीज़ें लोग देखते हैं वो गाने से संबंधित होती है, लेकिन वो सिर्फ हमेशा मैं बोलती हूँ मेरी लाइफ का एक पार्ट है सिर्फ। उसके अलावा बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जो जानने के लिए हैं।
नेक्स्ट मैं आपसे जानना चाहूँगी और जो हमारे व्यूवर्स हैं वो भी जानना चाहते हैं, क्योंकि आपका फील्ड जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आप संगीत से रिलेटेड हैं, तो आप अपने संगीत के सफ़र के बारे में बताइए कुछ।
संगीत का सफ़र मुझे ऐसा लगता है बाय बर्थ शुरू हो गया था, जन्म से ही। हो सकता है हम लोग सुनते हैं कि एक गर्भ संस्कार होता है तो वहीं से, क्योंकि मम्मी भी एक तरह से बहुत अच्छी उनकी आवाज़ रही है और पापा तो बहुत संगीत में उनकी रुचि भी रही है, उनका टैलेंट भी था, वो बहुत ज़्यादा गाते भी थे, तो ऑटोमेटिकली आ गया है कि जीन्स में ही आ गए हैं। और साथ में अगर जीन्स में कोई चीज़ आए और आपको एनवायरनमेंट ना मिले तो वो वही चीज़ दब जाती है। तो सब कुछ पॉजिटिवली मतलब इसके पक्ष में ही रहा है। जन्म से ही संगीत से मेरे ख्याल से मुझे लगाव रहा है। लेकिन गाना कहते हैं पापा गाया करते थे या गाना लिखते हैं वो, तो उनके गाने को गाना ऐसे ही, पहले तो बहुत सारे लोग उनके गाने गाते थे जब हमें पता नहीं था कि भाई दो साल तीन साल में तो कोई बच्चा क्या ही गाएगा। लेकिन तीन चार साल से मेरे ख्याल में, क्योंकि इंटरेस्ट दिख रहा था, घर में भी नहीं पता था कि हम लोग गाने में इंटरेस्टेड हैं। तो स्कूल में जब नर्सरी के जी वगैरह जब हम लोग पढ़ रहे थे तो उस टाइम पे एक प्रोग्राम हुआ करता था पंद्रह अगस्त का। तो मैं गा रही थी कहीं पे जा कर के, क्योंकि मुझे इंटरेस्ट था, तो स्कूल से होने वाले सारे प्रोग्राम्स में मैं गाया करती थी, जो कि घर में नहीं पता था। तो एक दिन मैं गा रही थी और पापा उसके आसपास ही आ, किसी काम से गए होंगे या कहीं प्रोग्राम, उसी प्रोग्राम में शायद उनको बुलाया गया होगा। तो उन्होंने दूर से ही एक आवाज़ सुनी, मैं गा रही थी बहुत ही सुर में, उन्हें लगा कि आ, कोई बच्चा गा रहा है बहुत अच्छा। अगर कोई भी हमारे अलावा भी कोई अदर भी कोई बच्चा कोई अच्छा काम कर रहा होता है तो मेरे पिताजी बहुत अप्रिशिएट करते हैं। तो उन्हें लगा कोई बच्चा बहुत अच्छा गा रहा है। फिर उन्होंने जब देखा कि ये तो मैं ही गा रही हूँ तो उनको बहुत खुशी हुई। और उस टाइम से बिल्कुल जितना हो सकता है उन्होंने वो माहौल दिया, या जो भी जहाँ भी मुझे लगा कि मुझे ज़रूरत है, जिस भी चीज़ की ज़रूरत पड़ी संगीत के कंसर्न में या किसी भी कंसर्न में, तो उन्होंने प्रोवाइड किया। तो वहाँ से संगीत चलता है। उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ कि एक संस्था से मेरे पिताजी जुड़े थे, अभी भी जुड़े हुए हैं मिथिलांगन से। तो साल भर में एक बार जा कर के गाने का वहाँ पे अवसर मिलता था, तो वहाँ पर भी गाया करते थे। उसके बाद जब थोड़े से और बड़े हुए, जब ऐसा लगा कि स्टेज शो वगैरह कर सकते हैं, उसके बाद कुछ स्टेज शो शुरू हुए प्रोफेशनली, मतलब पेड जो शोज़ होते हैं वो शुरू हुआ।
ओके। आ, तो आ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सोशल मीडिया पर जो है Roopam Hriday के और Ravi Hriday के टू मिलियंस फॉलोवर हैं फॉलोअर्स हैं। तो आ, जानते हैं उनके सोशल मीडिया के सफ़र के बारे में।
आपको क्या लगता है कि अ, सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि आप लोग सोशल मीडिया पर इतने फेमस कब हुए?
सोशल मीडिया का जो है भाई साहब हैं जो Ravi Hriday, आप लोग जानते हैं, मेरे साथ गाते हैं, हम लोग की जोड़ी है, हम लोग जोड़ी में ही गाते हैं हमेशा ही, एक से भले दो। तो हम लोग गाते हैं और सोशल मीडिया पे आने का एक बहुत ज़्यादा कुछ सोचा समझा हुआ नहीं था, लेकिन एक टाइम आया जब आप सभी लोग जानते हैं कोविड का। सोशल मीडिया पे थे हम लोग बहुत पहले से, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं थी। मैं थोड़ा रिज़र्व टाइप से हूँ और कैमरा फेसिंग उतना मतलब कैमरा फेस फेस करने के लिए उतना ज़्यादा मैं कंफर्टेबल नहीं थी। जैसा कि मैंने बताया, इंट्रोवर्ट होने पर आपको बहुत ज़्यादा झिझक होती है, बहुत ये होता है। वैसे मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ अपने गानों को लेकर के या अपने लाइफ में, लेकिन क्योंकि उस टाइम पे कोविड से पहले आप सभी लोग जानते हैं, लॉकडाउन से पहले सोशल मीडिया का इतना चलन भी नहीं था और उसके बाद एकदम से सब कुछ चेंज हो गया। तो मुझे किसी ने बोला कि आप, मैं एक बार स्टेज शो कर रही थी तो मुझे किसी ने बोला कि आप अपना अकाउंट क्यों नहीं बनाते यूट्यूब पे, जो कि बना हुआ था, ऑलरेडी बना हुआ था। तो फिर मुझे लगा कि अब लोग शायद सुनना चाहते हैं हमें। उसके बाद फिर लॉकडाउन हुआ। लॉकडाउन में क्योंकि शुरुआत के टाइम पे हमें आदत नहीं थी कि भाई कैसे रहना है, क्या है, पूरे दिन हम लोग घर में बंद हैं। तो फैमिली में एक अच्छा टाइम स्पेंड करने के लिए हम लोगों ने आपस में गाना शुरू किया, उसी को फिर लाइव करना शुरू किया। लाइव करना शुरू किया तो बहुत सारे पेजेस और बहुत सारे लोग इनवाइट करने लगे कि हमारे भी पेज पर आ, आप आकर के गाइए, मैथिली गीत गाइए। उस टाइम मैं मैथिली गीत बहुत ज़्यादा गाया करती थी। अब तो खैर हिंदी भी सोशल मीडिया पर गाते हैं, लेकिन पहले उस टाइम पे सोशल मीडिया पर मैथिली गीत ज़्यादा मैं गाया करती थी। तो वहीं से शुरू हुआ और उसके बाद फिर एक जुनून सा आ गया। मतलब एक लाइन हम लोगों ने सुनी थी, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था, आपदा को आप अवसर बना लीजिए। बहुत ज़्यादा सोचा भी नहीं था, लेकिन ये लाइन कहीं ना कहीं उस टाइम पे कारगर रही। और कहते हैं कि एक तिनके का सहारा भी काफ़ी होता है, तो ये लाइन बड़ी अच्छी लगी कि आपदा को अवसर, क्यों बैठे बैठे उदास होना या ये सोचना कि हम बाहर नहीं जा पा रहे या हम परेशान हैं। तो घर में अगर टाइम स्पेंड करना है तो भजन कीर्तन ये ये सब शुरू हुआ और उसके बाद फिर एक जुनून सा आ गया। तो उसी जुनून में फिर ये हम काम करते गए। हमने सोचा नहीं था कभी भी कि हम बहुत ज़्यादा आगे हम लोग बढ़ेंगे या इतने फॉलोअर्स होंगे। वो अपने आप ही आप काम करते गए और अपने आप ही होता गया।
तो रूपम जी, आप अपने फर्स्ट वीडियो के बारे में बताइए जो कि आपका वायरल हुआ था।
फर्स्ट वीडियो मेरा रुद्राष्टकम, और रुद्राष्टकम की भी एक कहानी है, जैसा कि मैंने बोला, मुझसे रिलेटेड बहुत सारी बातों में लॉजिक मिलेगा आपको। तो शिवरात्रि का या ऐसा शिव जी से संबंधित व्रत था, मैंने व्रत कर रखा था क्या, तो मेरे पिताजी ने लिख करके मुझे दिया और उन्होंने बोला कि अगर हो सके, ठीक लगे तो उसको शाम तक आप रिकॉर्ड कर लीजिएगा। और क्योंकि आज बहुत अच्छा दिन है, शिवरात्रि है और व्रत किया, शिवरात्रि या नरक निवारण चतुर्दशी कुछ इस तरह से शिवरात्रि थी। तो मैं, मैंने क्योंकि मैंने व्रत किया हुआ था, व्रत बहुत ज़्यादा, मैं बहुत एक्टिव नहीं रहती अगर मैंने व्रत किया है, तो मैंने सोचा शाम तक मैंने उसको इग्नोर किया इग्नोर किया। फिर शाम को मुझसे रहा नहीं गया क्योंकि पापा ने बोला था, तो वो कहीं ना कहीं आपके माइंड में होता है कि आपको अगर किसी से बहुत ज़्यादा लगाव है और वो आपको अगर कुछ कहते हैं तो आप कहीं ना कहीं उसको पूरा करने की ज़रूर सोचेंगे, और नहीं करेंगे तो एक गिल्ट होगा आपको। तो मैंने रिकॉर्ड किया और उस टाइम पे मैंने बताया कि रुद्राष्टकम बहुत ज़्यादा मैं उन, उस शब्दों से मैं बहुत ज़्यादा परिचित नहीं थी, तो गाया मैंने और उसको अपलोड किया गया। जब मैं आई तो उसको अपलोड किया गया, भाई साहब ने जो भी थोड़ा बहुत हम लोग जानते थे उस टाइम पे, अब तो खैर बहुत ही चेंज हो गया है मामला, अब, अब भाई साहब बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हैं और मैं भी बहुत सारी बातें जान गई हूँ। उस टाइम पे हमारे पास मतलब नॉलेज के नाम पे एक लिटिल बिट थोड़ा सा बस नॉलेज था हमको, तो गाया हमने और उसको अपलोड किया। अगले दिन पता चला कि उसके व्यूज़ काफ़ी आने शुरू हो गए हैं। तो उस वीडियो में हालांकि अब पता चलता है कि बहुत त्रुटियां थी शब्दों में, लेकिन हम पता चला उस वीडियो से कि शब्दों का भाव से ज़्यादा मोल नहीं है। वो जिस भाव से मैंने गाया था, एकदम जैसे कि परमात्मा मेरे समक्ष हो और मैंने वो उनको अर्पित किया हो, उस भाव से मैंने गाया था और वो चीज़ कारगर रहा। वो वीडियो उसके नेक्स्ट डे हमा, हमारी रिकॉर्डिंग थी एक गाने की, शेफालिका जी के गाने की, उन्होंने एक गाना दिया था, वो रिकॉर्डिंग के लिए हम लोग गए हुए थे। तो स्टूडियो में मुझे बताया, जो रिकॉर्डिस्ट थे उन्होंने मुझे बताया कि क्या बात है, आपका वीडियो तो वायरल हो गया है। तो हमने देखा, हमें पता नहीं था कि चालीस हज़ार पचास हज़ार व्यू उस टाइम पे वायरल होना होता है। तो हमने बोला अच्छा हाँ, अच्छा व्यू जा रहा है। और उसके दूसरे तीसरे चौथे दिन हमें जगह जगह से हमें मैसेजेस आने लग गए, नेपाल से या जगह जगह से लोगों ने उसको शेयर किया, इंडिया के बाहर काफ़ी उसका क्रेज़ रहा। और उस वीडियो में बहुत सारी कंट्रोवर्सीज भी हुई इस तरह की, हम उसे कंट्रोवर्सी तो नहीं मानते, वो वो वीडियो को लोग डाउनलोड करके फिर अपने चैनल्स पे अपलोड करके अपने अपने चैनल उन्होंने मोनेटाइज़ किए और मुझसे ज़्यादा, मेरे चैनल से ज़्यादा व्यूज़ उनको आए मेरे उस वीडियो।